पिछले छः महीने के current affairs के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपके लिए पार्ट वन वीडियो लेकर आया हूँ पिछले छः महीने current affairs के क्वेश्चन। और फ्रेंड्स मैं चालीस मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं। फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो फ्रेंड्स पूरा वीडियो आप जरूर देखना। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है ऑप्शन सी द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति बनी है, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि द्रौपदी मुर्मू जो है ये हमारे देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है, ये आपने याद रखना है। बात फ्रेंड्स यहाँ पे द्रौपदी मुर्मू जी की हुई है तो द्रौपदी मुर्मू जी से जुड़े कुछ क्वेश्चन जान लेते हैं। इनका जन्म हुआ था बीस जून उन्नीस सौ अट्ठावन को। इनका जन्म हुआ था मयूरभंज ओडिशा में। और आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इनका संबंध किस जनजाति से है, तो आपका आंसर होगा संथाल जनजाति से ही संबंध रखती है। 2015 में द्रौपदी मुर्मू किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल बनी थी? तो आपका आंसर होगा झारखंड की पहली महिला राज्यपाल बनी थी। और किस संबंध से, किस पार्टी से इनका संबंध है? आपका आंसर भारतीय जनता पार्टी होगा। अगला क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की टीम ने फ्रेंड्स रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब जीत लिया है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स रणजी ट्रॉफी का संबंध किससे होता है? क्रिकेट खेल से होता है। ठीक है, एग्जाम में पूछते हैं कि रणजी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है, आप बोलोगे क्रिकेट खेल से है। मध्य प्रदेश ने बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में हुए फाइनल मुकाबले में मुंबई को छः विकेट से हराकर इतिहास में पहली बार रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है। मुंबई के बल्लेबाज सरफराज खान की उनकी शानदार बल्लेबाजी के लिए रणजी ट्रॉफी 2022 के मैन ऑफ द टूर्नामेंट से चुना गया है। इन्होंने इस सीजन में सर्वाधिक नौ सौ बयासी रन बनाए हैं। और फिर ये संस्करण खेला गया है सतासीवां संस्करण खेला गया है। अगला क्वेश्चन, महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे जो है फ्रेंड्स ये महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं, ये आपको याद रखना है। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कौन से नंबर के बने हैं तो बीसवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं महाराष्ट्र के, और इन्होंने उद्धव ठाकरे का स्थान लिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप भारत का मैप देख सकते हो, ठीक है, ये हमारा प्यारा भारत है। और अगर मैं आपको बताऊँ कि महाराष्ट्र की लोकेशन कहाँ पे है तो फ्रेंड्स महाराष्ट्र की लोकेशन ये है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो एरिया है ये महाराष्ट्र का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व मस्तिष्क दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी 22 जुलाई। 22 जुलाई को फ्रेंड्स विश्व मस्तिष्क दिवस के रूप में मनाया जाता है। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हर साल 22 जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो कि हमारा क्वेश्चन भी था। इस दिन का उद्देश्य लोगों को दिमाग से जुड़ी तमाम बीमारियों के प्रति सचेत करना है। कोई भी फ्रेंड दिवस वाला क्वेश्चन होता है उसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो विश्व मस्तिष्क दिवस दो हज़ार बाईस की थीम है ब्रेन हेल्थ फॉर ऑल, ये भी आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में क्वेश्चन और भी पूछा जाता है कि जो हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि होती है जिसको कि हम पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्लैंड बोलते हैं, वो कहाँ पर पाया जाता है? तो हमारे मस्तिष्क में ही पाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन, सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी राजश्री गुप्ता जो हैं ये ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक बने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हो, ये है राजश्री गुप्ता जी की फोटो। राजश्री गुप्ता सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक बने हैं। इन्होंने आलोक गुप्ता का स्थान लिया है। फ्रेंड्स अगर हम बात करें ओएनजीसी विदेश लिमिटेड की, इसकी स्थापना 1965 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन, महाराष्ट्र के उस्मानाबाद शहर का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी धाराशिव। धाराशिव जो है फ्रेंड्स ये महाराष्ट्र के उस्मानाबाद शहर का नया नाम हो गया है। महाराष्ट्र राज्य सरकार ने महाराष्ट्र के उस्मानाबाद शहर का नाम बदलकर नया नाम कर दिया है धाराशिव, ये आपको याद रखना है। उस्मानाबाद का नाम हैदराबाद के अंतिम शासक मीर उस्मान अली खान के नाम पर रखा गया था। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस भारतीय साहित्यकार को मैं तो यहाँ हूँ कविता के लिए प्रतिष्ठित इकतीसवें सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी रामदरश मिश्रा। रामदरश मिश्रा जी को फ्रेंड्स इकतीसवें सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है। ठीक है, भारतीय साहित्यकार रामदरश मिश्रा को के के बिरला फाउंडेशन द्वारा उनकी कृति मैं तो यहाँ हूँ के लिए इकतीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, gas authority of India limited यानी कि गेल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए संदीप कुमार गुप्ता जो है फ्रेंड्स ये गेल के नए अध्यक्ष बने हैं। गेल का फुल फॉर्म होता है gas authority of India limited. Sandeep Kumar Gupta gas authority of India limited यानी कि गेल के नए अध्यक्ष बने हैं। इन्होंने मनोज जैन का स्थान लिया है। बात फ्रेंड्स यहाँ पे गेल की हुई है। Gas authority of India limited full form होता है, उन्नीस सौ चौरासी में स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इंसानों को लेकर उड़ने वाले भारत के पहले मानव रहित ड्रोन जिसका नाम है वरुण का अनावरण किया है। इस ड्रोन को किस कंपनी ने विकसित किया है? सही आंसर है इसका option B Sagar defence engineering जो कि मुंबई में है। यह आपने याद रखना है। भारत के पहले मानव रहित ड्रोन वरुण को मुंबई में स्थित भारतीय रक्षा स्टार्टअप सागर डिफेंस इंजीनियरिंग ने विकसित किया है। भारत में निर्मित इस पायलट रहित ड्रोन को भारतीय नौसेना के लिए बनाया गया है। और वरुण ड्रोन के बारे में जान लेते हैं। इसकी रेंज 25 किलोमीटर है और यह 130 किलोग्राम वजन का पेलोड उठाकर एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। इसकी उड़ान की समय सीमा 25 से 23 मिनट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वदेशी बुनकरों के कल्याण के लिए स्वनिर्भर नारी योजना किस राज्य ने शुरू की है? सही आंसर है ऑप्शन सी असम। असम राज्य ने फ्रेंड्स स्वनिर्भर नारी योजना को शुरू किया है। असम राज्य सरकार ने स्वदेशी बुनकरों के कल्याण के लिए स्वनिर्भर नारी योजना शुरू की है। स्वनिर्भर नारी योजना के तहत असम राज्य सरकार बिना किसी बिचौलियों की भागीदारी के एक वेब पोर्टल के माध्यम से सीधे स्वदेशी बुनकरों से हथकरघा वस्तुओं की खरीद करेगी।
देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है हमारे असम की, तो मैप में देख लेते हैं असम की लोकेशन। तो फ्रेंड्स ये है असम राज्य मैप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक 2021 के तीसरे संस्करण में कौन सा राज्य प्रमुख राज्यों की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन ए कर्नाटक। तो फ्रेंड्स आपने याद रखना है कि भारत नवाचार सूचकांक 2021 के तीसरे संस्करण में कर्नाटक जो है ये प्रमुख राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर रहा है। नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक 2021 के तीसरे संस्करण में कर्नाटक उन्नीस दशमलव सैंतीस अंकों के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है, ये आपने याद रखना है। भारत नवाचार सूचकांक इनोवेशन को बढ़ावा देने के प्रयासों तथा उनके सापेक्ष प्रदर्शन के आधार पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को स्थान देता है। वहीं फ्रेंड्स अगर हम बात करें पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान, तो वो मणिपुर को मिला है और केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष स्थान मिला है चंडीगढ़ को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, द रिसाइलेंट एंटरप्रेन्योर नामक पुस्तक की लेखिका कौन है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी धृति शाह। धृति शाह जो है ये दी रिसाइलेंट एंटरप्रेन्योर पुस्तक जो लॉन्च हुई है इसकी लेखिका हैं। अगला क्वेश्चन, भारत के औषधि महानियंत्रक ने आपातकालीन उपयोग के लिए भारत की पहली स्वदेशी एमआरएनए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी दी है। इस वैक्सीन का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए जैमकोवैक नाइनटीन। जैमकोवैक नाइनटीन जो है ये भारत की पहली स्वदेशी एमआरएनए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम है। भारत के औषधि महानियंत्रक डीसीजीआई ने जैमकोविक नाइन्टीन नामक भारत में विकसित पहली स्वदेशी एमआरएनए कोरोना वैक्सीन को मंजूरी दी है। इस वैक्सीन को पुणे में स्थित जेनेवा बायोफार्मास्यूटिकल्स ने विकसित किया है और इस वैक्सीन को 18 साल और उससे अधिक उम्र के लोगों को लगाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी 30 जून को अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस मनाया जाता है, या बोल सकते हो वर्ल्ड एस्टेरॉयड डे मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस एक वार्षिक वैश्विक कार्यक्रम है जो 30 जून 1908 को हुई साइबेरियाई तुंगुस्का घटना की वर्षगांठ पर आयोजित किया जाता है और ये इतिहास में धरती पर सबसे हानिकारक घटना है। थीम की बात कर लेते हैं, स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल विश्व क्षुद्रग्रह दिवस या बोल सकते हो अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस 2022 की थीम है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें क्षुद्रग्रह की, फ्रेंड्स ये हमारे सौर मंडल में पाए जाते हैं और फ्रेंड्स ये मंगल ग्रह और बृहस्पति ग्रह के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, किस स्पेस एजेंसी ने चंद्रमा के चक्कर लगाने के लिए कैपस्टोन नामक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए नासा। नासा जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है फ्रेंड्स, इस स्पेस एजेंसी ने कैपस्टोन नामक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है, ये आपको याद रखना है, जो कि चंद्रमा के चक्कर लगाएगा। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें चंद्रमा की ना, चंद्रमा हमारे पृथ्वी का नेचुरल सैटेलाइट है या बोल सकते हो प्राकृतिक उपग्रह है। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि जो चंद्रमा की रोशनी है, मतलब परावर्तित रोशनी है, सूर्य मतलब हमारे पृथ्वी पर कितने समय में पहुंचती है, आपका आंसर होगा 1.28 सेकंड में पहुंचती है, ये आपको याद रखना है। कैपस्टोन का फ्रेंड हम फुल फॉर्म जान लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है cis lunar autonomous positioning system technology operations and navigation experiment. America की स्पेस एजेंसी नासा ने चंद्रमा के चक्कर लगाने के लिए कैपस्टोन नामक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है। यह अंतरिक्ष यान न्यूजीलैंड के पूर्वी तट इलेक्ट्रॉन बूस्टर रॉकेट पर लॉन्च किया गया है। बात नासा की हुई है, अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन फुल फॉर्म होता है। उनतीस जुलाई 1958 को स्थापना हुई थी। वॉशिंगटन डीसी में मुख्यालय है, अध्यक्ष हैं बिल नेल्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। स्कूलों और कॉलेजों के छात्रों से सिंगल यूज़ प्लास्टिक आइटम खरीदने के लिए सिंगल यूज़ प्लास्टिक बायबैक योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सही आंसर है ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश राज्य की सरकार ने सिंगल यूज़ प्लास्टिक बायबैक योजना को शुरू किया है। हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने स्कूलों और कॉलेजों के छात्रों से सिंगल यूज़ प्लास्टिक आइटम खरीदने के लिए सिंगल यूज़ प्लास्टिक बायबैक योजना को शुरू किया है। यह योजना युवाओं में पर्यावरण संरक्षण की आदत डालने के उद्देश्य से शुरू की गई है। अगला क्वेश्चन, डीआरडीओ ने स्वदेशी लड़ाकू ड्रोन जिसका नाम है अभ्यास का कहां से सफल परीक्षण किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी चांदीपुर ओडिशा। चांदीपुर ओडिशा से डीआरडीओ ने स्वदेशी लड़ाकू ड्रोन अभ्यास का सफल परीक्षण किया है। डीआरडीओ ने ओडिशा के चांदीपुर स्थित एकीकृत परीक्षण रेंज से high speed expendable aerial target यानी हीट यानी अभ्यास का सफल परीक्षण किया है। स्वदेशी लड़ाकू ड्रोन अभ्यास को डीआरडीओ वैमानिकी विकास प्रतिष्ठान बेंगलुरु द्वारा डिजाइन तथा विकसित किया गया है। इसका उपयोग विभिन्न मिसाइल प्रणालियों के मूल्यांकन के लिए एक लक्ष्य के रूप में उपयोग किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये भी। क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटी सूचकांक 2023 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के रहने योग्य शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन बी लंदन, जो कि ब्रिटेन का शहर है। ये अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के रहने योग्य शहरों की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा है। क्यूएस द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटीज़ रैंकिंग 2023 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के रहने योग्य शहरों की सूची में लंदन 100 अंकों के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है। यह सूचकांक छात्र सुविधाओं, विश्वविद्यालयों के मानक और विदेशों में पढ़ाई करने गए छात्रों की सहूलियत के आधार पर तैयार की गई है। इस वैश्विक रैंकिंग में मुंबई 103वें स्थान पर रहा है और इसके बाद बेंगलुरु 114वें स्थान पर और चेन्नई 125वें स्थान पर रहा है। सूची में हम शीर्ष तीन शहर देख लेते हैं। लंदन 100 अंक के साथ पहले स्थान पे, सियोल और म्यूनिख पंचानवे दशमलव एक अंक के साथ दूसरे स्थान पर और ज्यूरिख जो है तीसरे स्थान पर रहा है। यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेनिस टूर्नामेंट के चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं। सर्बिया के नोवाक जोकोविच टेनिस टूर्नामेंट के चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। नोवाक जोकोविच ने यह उपलब्धि लंदन में आयोजित विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप 2022 में दक्षिण कोरिया के सुन वू को हराकर हासिल की है।
अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस 2022 मनाया गया है, ये आपको याद रखना है। हर साल 1 जुलाई को देश के महान चिकित्सक और पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री डॉक्टर विधान चंद्र रॉय के जन्मदिन की पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2022 की अगर हम थीम की बात करते हैं वो है family doctors on the front line. Next question, निवेशक कंपनी PYSC ने भारत का पहला आंशिक स्वामित्व वाला सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में लॉन्च किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए कर्नाटक में। निवेशक कंपनी PYSC ने भारत का पहला आंशिक स्वामित्व वाला सौर ऊर्जा संयंत्र कर्नाटक में लॉन्च किया है। यह सौर ऊर्जा संयंत्र 26 करोड़ रुपए की परियोजना है, जिसका औसत निवेशक टिकट आकार पच्चीस हज़ार रुपये है। इस सौर ऊर्जा संयंत्र को लॉन्च करने का उद्देश्य अक्षय ऊर्जा क्षेत्र में भारत की नेतृत्व स्थिति को मजबूत करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने PSLV C तिरपन रॉकेट को कहां से सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? सही आंसर है इसका, सही आंसर है ऑप्शन डी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, जो कि श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से क्वेश्चन को समझते हैं हम। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे PSLV की बात हुई, इसका फुल फॉर्म जान लेते हैं। पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है। और अगर GSLV का फुल फॉर्म पूछा जाए आपसे एग्जाम में तो वो होता है geo synchronous launch satellite launch vehicle. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से PSLV C तिरपन को लॉन्च किया है। इस मिशन के तहत सिंगापुर, अमेरिका और कोरिया के छोटे सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजा गया है। इन सैटेलाइट के नाम है DSEO, new SAR और स्कूप वन। ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, तीर्थयात्रियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए काशी यात्रा योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी कर्नाटक। कर्नाटक ने फ्रेंड्स तीर्थयात्रियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए काशी यात्रा योजना को शुरू किया है। कर्नाटक राज्य सरकार ने वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर की तीर्थ यात्रा करने के इच्छुक तीर्थयात्रियों के लिए काशी यात्रा योजना शुरू की है। इस योजना के तहत तीर्थयात्रियों को कर्नाटक राज्य सरकार द्वारा पाँच हज़ार रुपये की नकद सहायता प्रदान की जाएगी। अगला क्वेश्चन, नवी मुंबई एयरपोर्ट जो कि महाराष्ट्र में है का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए डीबी पाटिल अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। महाराष्ट्र की नवी मुंबई एयरपोर्ट का नाम बदलकर अब डीबी पाटिल अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट हो गया है। इसके अलावा महाराष्ट्र राज्य सरकार ने अन्य शहरों के नाम बदलने का फैसला किया है, जिसमें औरंगाबाद का नाम संभाजी नगर और उस्मानाबाद शहर का नाम धाराशिव नगर कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वस्तु एवं सेवा कर दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी 1 जुलाई को जीएसटी दिवस मनाया गया है, ये आपको याद रखना है। भारत में 1 जुलाई को वस्तु एवं सेवा कर दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष भारत में पांचवां जीएसटी दिवस मनाया गया है। भारत सरकार द्वारा 1 जुलाई 2018 को पहला जीएसटी दिवस मनाया गया था। और मैं आपको बता दूं, जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है जो भारत को एक एकीकृत बाजार बनाता है। जीएसटी से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जान लेते हैं फ्रेंड। जीएसटी कब लागू कर दिया गया था भारत में? 1 जुलाई 2017 को।
भारत जीएसटी लागू करने वाला कौन सा देश था? एक सौ इकसठवां। जीएसटी लागू करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा था? असम। और संविधान किस अनुच्छेद के तहत जीएसटी परिषद का गठन किया गया है? अनुच्छेद अनुच्छेद दो सौ उनासी ए। भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव दिया था, आंसर है विजय केलकर समिति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर इसका, सही आंसर इसका फ्रेंड्स ऑप्शन बी नितिन गुप्ता जो हैं सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बने हैं। सीबीडीटी का फुल फॉर्म होता है central board of direct taxes. CBDT वित्त मंत्रालय में राजस्व विभाग का एक हिस्सा है। मुख्यालय नई दिल्ली में स्थापना हुई थी एक जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की सार्वजनिक परिवहन सेवा मो बस को प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर इसका, सही आंसर है इसका ऑप्शन सी ओडिशा को मो बस के लिए प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। ये आपको याद रखना है। ओडिशा राज्य की सार्वजनिक परिवहन सेवा मो बस को कोविड नाइन्टीन से दुनिया को बेहतर ढंग से उबारने के लिए किए गए प्रयासों के लिए प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार दुनिया को कोविड नाइन्टीन से बेहतर तरीके से उभरने में मदद करने के लिए दस नवाचारों को मान्यता देता है। फ्रेंड्स, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, मतलब कौन सा टॉपिक पढ़ना है आपने, चाहे वो साइंस का है, चाहे पॉलिटी का, ज्योग्राफी का, हिस्ट्री का, चाहे कंप्यूटर का, कोई भी टॉपिक अगर आपने पढ़ना है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपने कमेंट ज़रूर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, समुद्री प्रदूषण से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए लिस्बन, पुर्तगाल में। ये आपको याद रखना है। समुद्री प्रदूषण से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 का आयोजन पुर्तगाल के लिस्बन में किया गया है। इस सम्मेलन की मेजबानी केन्या और पुर्तगाल की सरकारों द्वारा की गई है। इस सम्मेलन के जरिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को ज़्यादा नवाचारी व विज्ञान आधारित समाधान को अपनाने की ओर बढ़ने के लिए प्रेरित किया गया है ताकि महासागरों का टिकाऊ प्रबंधन किया जा सके। और भारत की तरफ से अध्यक्षता करी है जितेंद्र सिंह ने, जो कि हमारे देश के केंद्रीय मंत्री हैं। संस्करण है दूसरा। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 27 जून को। संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल 27 जून को अंतर्राष्ट्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य वैश्विक आर्थिक विकास और सतत विकास में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों को योगदान के बारे में जन जागरूकता बढ़ाना है। थीम की अगर हम बात करें वो है resilience and rebuilding MSMEs for sustainable development, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। ऊर्जा क्षेत्र की कंपनी जीई स्टीम पावर ने तीन परमाणु भाप टरबाइनों की आपूर्ति के लिए किस भारतीय कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर है option A Bharat heavy electrics limited यानी कि भेल, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। ऊर्जा क्षेत्र की कंपनी जीई स्टीम पावर ने तीन परमाणु भाप टरबाइनों की आपूर्ति के लिए सार्वजनिक क्षेत्र की engineering firm Bharat heavy electricals limited यानी कि भेल के साथ सोलह दशमलव पाँच करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। यह इकाइयाँ गोरखपुर, हरियाणा और कर्नाटक में विकसित की जा रही हैं, ये आपको याद रखना है। भेल की बात हुई है, Bharat heavy electricals limited full form होता है, नई दिल्ली में मुख्यालय है और स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी। Next question, Asian track cycle championship की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए जापान। जापान जो है फ्रेंड्स ये एशियन ट्रैक साइकिल चैंपियनशिप की पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा है, ये आपको याद रखना है। Japan Asian track cycle championship 2022 की पदक तालिका में 19 पदकों के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है। जापान ने इस प्रतियोगिता में 14 स्वर्ण, चार रजत और एक कांस्य पदक जीता है। भारत ने इस प्रतियोगिता में कुल नौ पदक जीते हैं, जिसमें कि एक रजत है और आठ कांस्य पदक शामिल हैं। टॉप तीन देख लेते हैं फ्रेंड्स। जापान 19 पदक के साथ नंबर एक पे, दक्षिण कोरिया तेरह पदक के साथ नंबर दो पे, मलेशिया पाँच पदक के साथ नंबर तीन पर। इसका आयोजन कहाँ पर हुआ खेल का? नई दिल्ली में। संस्करण कौन सा खेला गया? इकतालीसवां। अगला क्वेश्चन, भारत को विदेशी बाजार से संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए निर्यात नामक पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने निर्यात पोर्टल को लॉन्च किया है। निर्यात का फुल फॉर्म है national import export record for yearly analysis of trade. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के विदेशी व्यापार से संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए निर्यात नामक पोर्टल को लॉन्च किया है। इस पोर्टल के माध्यम से सभी लोग आयात निर्यात को लेकर कोई भी जानकारी एक जगह पर पा सकेंगे। अगला क्वेश्चन, अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी जर्मनी। जर्मनी अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी करेगा। इस सम्मेलन का उद्देश्य कोरोना वायरस महामारी से मुकाबला करने में मदद के लिए विश्व के अग्रणी लोकतंत्र को एकजुट करना और अधिक समृद्ध भविष्य का निर्माण करना है। भारत की तरफ से अध्यक्षता करी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। जी सेवन की बात हुई है, group of seven full form होता है। जी सेवन के सदस्य देश देख लेते हैं, France, Germany, Italy, United Kingdom, Japan, America और कनाडा। और पहला जी सेवन शिखर सम्मेलन हुआ था फ्रांस में 1975 में, और भारत जी सेवन का सदस्य नहीं है, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, किस देश ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी का सफलतापूर्वक को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए दक्षिण कोरिया। ये आपको याद रखना, दक्षिण कोरिया ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है, ये आपको याद रखना है। दक्षिण कोरिया ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। इसे Korea satellite launch vehicle two के नाम से भी जाना जाता है, ये आपने याद रखना है।
अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस 2022 का मनाया गया है। सही आंसर है इसका, सही आंसर है ऑप्शन ए 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया गया है, यह आपको याद रखना है। प्रत्येक वर्ष 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस ओलंपिक खेलों में अधिक से अधिक लोगों को भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने और इस आयोजन के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। थीम की बात करें वो है together for a peaceful world. Next question कर लेते हैं। कौरसेरा द्वारा जारी वैश्विक कौशल रिपोर्ट में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर है ऑप्शन बी अड़सठवें स्थान पर रहा है भारत वैश्विक कौशल रिपोर्ट में। कौरसेरा द्वारा जारी वैश्विक कौशल रिपोर्ट 2022 में भारत अड़सठवें स्थान पर रहा है, जबकि एशिया में भारत 19वें स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की प्रौद्योगिकी प्रवीणता का स्तर 38% से बढ़कर 46% हो गया है और भारत ने अपनी स्थिति को 6 स्थान तक मजबूत कर लिया है। ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 100 के से अधिक देशों में 100 मिलियन शिक्षार्थियों के डेटा को आकर्षित करती है, जिन्होंने पिछले वर्ष के दौरान एक नया कौशल विकसित करने के लिए कौरसेरा का उपयोग किया है। टॉप 3 देश देखें, स्विट्जरलैंड नंबर 1 पे है, डेनमार्क नंबर 2 पे है और बेल्जियम नंबर 3 पर है। और रिपोर्ट की जारी करता है कौरसेरा, जिसका मुख्यालय कैलिफोर्निया अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सौर ऊर्जा और हाइड्रो पावर से संचालित होने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन सी इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि नई दिल्ली में है। नई दिल्ली में स्थित इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सौर ऊर्जा और हाइड्रो पावर से संचालित होने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया है। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का यह कदम वर्ष 2030 तक net zero carbon emission airport के लक्ष्य को हासिल करने के हवाई अड्डे के लक्ष्य का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन, तिब्बत पर 8वां विश्व सांसद सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन डी वॉशिंगटन डीसी, जो कि अमेरिका में है। तिब्बत पर 8वां सांसद सम्मेलन 2022 अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में आयोजित हुआ है। इस सम्मेलन में तिब्बत में हो रहे मानवाधिकारों के उल्लंघन तथा धार्मिक दमन पर चिंता व्यक्त की गई है। इस सम्मेलन का उद्देश्य तिब्बती धर्म, संस्कृति, पहचान और पर्यावरण को संरक्षित करने का प्रयास करना है। अगला क्वेश्चन, दुनिया की सबसे बड़ी साफ पानी की स्टिंगरे मछली किस देश में खोजी गई है? सही आंसर है सही आंसर है इसका ऑप्शन ए कंबोडिया में। दुनिया की सबसे बड़ी साफ पानी की मछली जिसका नाम है स्टिंगरे, ये पाया गया है। दुनिया की सबसे बड़ी साफ पानी की स्टिंगरे मछली कंबोडिया में खोजी गई है। यह मछलियाँ कंबोडिया के मेकांग नदी के मटमैले पानी में निकाली गई है। इस मछली की लंबाई 13 फीट है और इसका वजन 300 किलोग्राम है। यह मछली 2005 में थाईलैंड में पकड़ी गई विशाल कैटफिश से 6.8 किलोग्राम ज़्यादा भारी है।
आखिरी क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो का, और इसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपके दो क्वेश्चन का टेस्ट रखा है जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके देना है। भारत का पहला 100% लैंडलॉर्ड मॉडल वाला बंदरगाह कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, जो कि मुंबई में है। ये भारत का 100% लैंडलॉर्ड मॉडल वाला बंदरगाह बन गया है। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 40 क्वेश्चन करवाए फुल डिटेल में लास्ट सिक्स मंथ का। ये पार्ट वन वीडियो था, सेकंड पार्ट भी आप जरूर देख लेना, ठीक है फ्रेंड्स। और अब दो क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने कमेंट में देना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो पहला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति कौन बनी है? चार ऑप्शन हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता है? फिर दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। और।